Hello everyone, welcome to OOkul classes. OOkul classes में आपका स्वागत है। पिछली क्लास में हमने वेस्ट एशिया के बारे में डिस्कस किया था, उस पूरे रीजन में इंडिया के जो इंटरेस्ट हैं और उसमें इंडिया के लिए क्या चैलेंजेस हैं, और फिर चाइना के साथ इंडिया के उस रीजन में कॉन्फ्लिक्ट्स की जो सिचुएशंस हैं या फिर इन दोनों के इंटरेस्ट पे डिस्कस किया था। और आज इस क्लास में हम बात करने वाले हैं ईरान और भारत के संबंधों के बारे में, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये वर्तमान जो परिदृश्य है उसमें भी काफ़ी, जो कि यूएस के द्वारा ईरान पे हमेशा सैंक्शंस लगाए जाते रहते हैं, ईरान को एक तरीके से कर्ब करने की कोशिश में यूएस लगा रहता है। तो ऐसे में इंडिया के साथ इसके संबंधों पर हम चर्चा करने वाले हैं यहाँ पे। तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, जैसे ईरान जो है इंडिया के वेस्ट में पड़ता है। आप यहाँ पे आप अगर हम बात करें तो ईरान कहाँ पे है ईरान, जैसे कि आप ये दिस इज़ इंडिया, ठीक है, I am not that much good in the maps to drawing maps. तो ये अगर मान लो इंडिया है और ये इंडिया का वेस्ट, इस वेस्ट जो फ्रंटियर्स हैं वहाँ पे ये पाकिस्तान है, ठीक है, फिर ये अफगानिस्तान है यहाँ पे, और फिर यहाँ पे आप देख सकते हो ये this is Iran. Iran was once a India का जो है पड़ोसी देश था, एक तरीके से बॉर्डर शेयर करता था। कब? जब यहाँ पे ब्रिटिश इंडियन एम्पायर में या फिर मौर्यन एज में जो ये रीजन था वो इंडिया के कंट्रोल में आता था, तो अफगानिस्तान का रीजन, तो ईरान जो है एक तरीके से इंडिया के साथ बॉर्डर शेयर करता था। अगर हम बात करें इंडिया ईरान के रिलेशनशिप में बैकग्राउंड की बात करें तो जो हमारा रिलेशंस है वो एक तरीके से एनर्जी, सेंट्रल एशिया और सिक्योरिटी के अराउंड में घूमते हैं, mostly around Pakistan Afghanistan region में जो कनेक्ट सिक्योरिटी है उस उससे रिलेटेड है। एनर्जी टॉप मोस्ट रिक्वायरमेंट है आप कह सकते हो ईरान के साथ। इंडिया और सेंट्रल एशिया आल्सो कनेक्टिविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो हम चाबहार पोर्ट देख सकें देख सकते हैं कि भारत के द्वारा डेवलप किया जा रहा है। उसका एक महत्वाकांक्षी जो उद्देश्य ये भी है कि हम सेंट्रल एशिया के साथ अपनी कनेक्टिविटी को स्टेबल कर सकें, क्योंकि हमारी जो सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्टिविटी है वो पाकिस्तान की वजह से बाधित होती रहती है और जो पीओके रीजन उसके द्वारा कब्जा कर लिया गया है। आ, दोनों देश जो है उन्नीस सौ सैंतालीस तक बॉर्डर शेयर करते थे और काफ़ी सेवरल जो है कॉमन फीचर्स हैं दोनों कंट्रीज़ के बीच में, लैंग्वेजेस के लेवल पे देखा जाए, कल्चरल एंड ट्रेडिशन के लेवल पे, ठीक है। भारतीय जो लैंग्वेज यहाँ पे है वो पूरे इस रीजन की लैंग्वेज यहीं से इसी से डेवलप हुई थी, ठीक है। आप ऋग्वैदिक काल में अगर देखोगे कि जो ये आहुर माजदा का कॉन्सेप्ट है, जो वो एक तरीके से ईरान से जुड़ा हुआ है। कल्चरल जो कल्चरल जो हमारा India is the second largest Islamic population population country, और ईरान भी है, ईरान, ठीक है। तो इस तरीके से कल्चरल कनेक्शंस भी काफ़ी अच्छे हैं, ट्रेडिशनल भी काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। और जो हमारा डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है वो बेसिकली नाइनटीन फिफ्टीज़ में मतलब एक स्टेबल हुआ था 15 मार्च 1990 को, जब दोनों देशों ने treaty of friendship and perpetual peace sign किया था। तो ये जो है एक तरीके से हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप की शुरुआत कह सकते हो आप, 15 मार्च 1950 से शुरू हुआ था। लेकिन क्या हुआ कि बाद में आगे चल करके ईरान जो है बगदाद पैक्ट उन्नीस सौ चौवन में ज्वाइन कर लिया था। ये कोल्ड वॉर का एरा था और बगदाद पैक्ट जो है एक तरीके से सेंटो, आप जो जिसने आपने नाम सुना होगा उसके नाम से फेमस है। तो और जो कोल्ड वार पॉलिटिक्स है इन दोनों देशों के बीच में नज़दीकी संबंधों को प्रभावित करती रही, यानी कि रोकती रही एक तरीके से 1990 के दशक तक, ठीक है। बगदाद पैक्ट में चले जाने के बाद चूंकि इंडिया गुटनिरपेक्ष कंट्रीज को सपोर्ट करता था, तो इस दृष्टिकोण से ये जो है दोनों देशों के बीच में संबंध थोड़े से एक तरीके से खटास कह सकते हो आप, मतलब डिफरेंसेस डिस्टेंसेस आ गए थे। शीत युद्ध के काल में जहां भारत गुटनिरपेक्षता का समर्थक था, वहीं सोवियत रूप से उसके संबंध बेहतर थे। और जब ईरान जो शाही शासन था वो अमेरिका के साथ क्लोजनेस उसकी थी, तो इन दोनों देशों के बीच में संबंधों का महत्वपूर्ण विकास इस काल में देखने को नहीं मिलता है शीत युद्ध काल में। 1970, अब आगे की बात हम करेंगे, लेकिन पहले उसके हम एक बार देख लेते हैं। 1979 में जो रिवोल्यूशन हुआ था उसकी बात मैं कर रहा था, वो आगे हम करने वाले हैं। यहाँ पे एक बार हम देखते हैं कि ये बगदाद पैक्ट क्या था। बगदाद पैक्ट जो है 1955 में साइन किया गया था। ये इसके कंट्रीज हैं जो यहाँ पे आप देख, देख सकते हो, ठीक है, United Kingdom, Turkey, Iran and Iraq, Pakistan. ये बगदाद पैक्ट था। ओरिजिनली इसको जो है आप सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन या सेंट्रो के नाम से भी जान सकते हो। हालांकि बगदाद पैक्ट नाम था, लेकिन इसको सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के रूप में भी जानते हैं। मिडिल ईस्ट ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी मीटो के नाम से भी जानते हैं। और ये एक मिलिट्री अलायंस था। It was a military alliance cold war time पे। कोल्ड वार के टाइम पे मिलिट्री अलायंस बनाए गए थे काफ़ी, लाइक नेटो, नेटो भी था एक मिलिट्री अलायंस। इसी तरीके से जो रशियन ग्रुप्स थे उनका वारसाई पैक्ट एक मिलिट्री अलायंस के रूप में डेवलप हुआ था, ठीक है। और ये 1955 में बनाया गया था by Iran, Iraq, Pakistan, Turkey and the United Kingdom, और 1979 में ये डिसॉल्व कर दिया गया था, ठीक है। तो ये एक बगदाद पैक्ट था जिसमें ईरान चला गया था, जिसकी वजह से इंडिया ने इससे दूरी बना ली थी। 79 में, 1979 में जो ईरान में शाह के शासन की समाप्ति हो गई, ठीक है, और धार्मिक जो लीडर्स थे वो सत्ता पर काबिज हो गए, सत्ता पर उन्होंने अपनी शक्ति को बढ़ा लिया था। और इस शक्ति के बढ़ने के बाद ईरान और अमेरिका के बीच में जो संबंधों में तेल कंपनियों के राष्ट्रीयकरण के मुद्दे पर तनाव बढ़ गया। परंतु भारत के साथ संबंधों की स्थिति भी वैसी ही रही, क्योंकि ईरान ने भारत पर कश्मीर में मुस्लिम जनसंख्या के साथ अमानवीय व्यवहार करने का आरोप लगा दिया था। ठीक है, और जब चूंकि इस दौरान जो है भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु ईरान से तेल आयात कर रहा था, लेकिन ईरान के संबंध अन्य मामलों में जो है क्या थे, आइसोलेशन था, निष्पक्षता की नीति को का इंडिया पालन कर रहा था इस पूरे रीजन ईरान के साथ संबंध थे उसमें। और ईरान इराक ईरान के मध्य में जो 1980 और 88 के मध्य जो आठ वर्षीय युद्ध हुए थे उसमें भी भारत क्या था, निष्पक्ष रहा। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि पोस्ट जो कोल्ड वार एरा में क्या संबंध रहे दोनों देशों के बीच में। तो पोस्ट वो कोल्ड वार एरा के बाद आपको मालूम है कि रसिया का डिसइंटीग्रेशन हो गया था, कोल्ड वार ख़त्म हो गया था, और जो अमेरिका था उसकी भी स्थिति स्पष्ट हो गई थी, वो पूरा दुनिया जो है यूनिपोलर वर्ल्ड में बदल गया था। अब आइडियोलॉजिकल जो संघर्ष था वो ख़त्म हो गया था, अब एक पूंजीवाद ही एक तरीके से आइडियोलॉजी के रूप में उभर करके सामने आ चुका था। ठीक है, और इन सब के बीच में जो है भारत ईरान का पुराना जो आ, ईरान भारत का पुराना आर्थिक और सामरिक सहयोगी तो है ही, अमेरिका के प्रतिबंधों से पहले भारत चीन के बाद ईरान का दूसरा बड़ा तेल आयात देश था। और दोनों देशों के बीच में क्या हुआ, सालाना संबंध भी बनने लगे हैं अब तो। ठीक है, शीत युद्ध के बाद पूरी दुनिया बदल चुकी थी, जैसा हमने बात कर रहे थे अभी, और एक महाशक्ति अमेरिका था और दोनों देशों के बीच संबंध बेहतर नहीं थे अब अमेरिका और ईरान के बीच में। और सोवियत संघ के डिसइंटीग्रेशन के बाद दोनों देशों को अपनी विदेश नीति पर फिर से एक बार से सोचने पर मजबूर होना पड़ा था। और इसमें भारत की जो अपनी ऊर्जा की आवश्यकता थी और जो भारत ने नए एलपीजी नीतियों को प्राप्त उठा मतलब अपना लिया था, इसके लिए नए नए इंडिया को फ्रेंड्स चाहिए थे जिनके साथ संबंध बना सके। वहीं जो ईरान था वो पश्चिम एशिया में अमेरिका का जो प्रभाव बढ़ रहा था उससे अपने आप को बचाने के लिए नए फ्रेंड्स की तलाश कर रहा था। और इन्हीं परिस्थितियों के बीच में जो भारत और ईरान के संबंध हैं वो काफ़ी एक तरीके से कह सकते हो क्लोज बनने लगे। और 1993 से 2003 का जो दशक था भारत और ईरान के संबंधों का गोल्डन डिकेड आप कह सकते हो, 1993 टू 2000, 1993 to 2003 is a golden decade Golden decade, decade for golden decade for the relations of India and Iran. और इसमें जो है एक दिल्ली डिक्लेरेशन भी हुआ था जो डिफेंस और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के लिए एक विजन दे रहा था। तेहरान डिक्लेरेशन भी हुआ था जिसमें जो संभावित सहयोग के क्षेत्र थे उनकी तलाश करी गई, ठीक है। तो ये पूरा एक सिनेरियो बन रहा था। अब हम आर्थिक अगर बात करें आर्थिक संबंधों की, तो 1991 में इंडिया, 1990s में जो इंडिया ने एलपीजी रिफॉर्म्स अडॉप्ट किए थे, एलपीजी यानी कि liberalisation, privatisation and globalisation, IMF से हमने हेल्प लिया था और अपनी इकोनॉमी को खोला था। उसके पहले हम क्लोज्ड इकोनॉमी का एक तरीके से फॉलो करते थे और सेंट्रल जो प्लानिंग है उसको फॉलो करते थे। और चूँकि हमारा जो आज़ादी के बाद से जो रिक्वायरमेंट थी उसके अकॉर्डिंग जो सेंट्रल प्लानिंग थी वही काम करने वाली थी। सभी जो इंडस्ट्रीज़ थी, सारी चीज़ें जो सेंटर के कंट्रोल में होनी चाहिए थी। बाद में हमने नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद में जब मनमोहन सिंह देश के वित्त मंत्री थे तो हमने अपनी अर्थव्यवस्था को खोल दिया था। और खोलने के बाद से हमने अब अलग अलग फ्रेंड्स देखे थे, ढूंढे थे, जैसे कि हमने बात किया, तो इसमें ईरान एक अच्छा फ्रेंड्स के रूप में उभरा था। और जो ईरान और, और इंडिया का जो इम्पोर्ट है ईरान से, उसमें तेल, क्रूड ऑयल यानी कच्चा तेल सबसे ज़्यादा है, यानी कि डोमिनेट करता है पूरी तरीके से एक तरीके से ईरान के साथ इंडिया के इंपोर्ट को। 85.9% जो इंडिया का टोटल इंपोर्ट्स है क्रूड ऑयल का, वो कहाँ से आता है? ईरान से। 85.9%। यू कैन इमेजिन कि कितना बड़ा पोर्शन है। और 2014 में इंडिया जो है ईरान के लिए सेकंड लार्जेस्ट मार्केट था क्रूड ऑयल के दृष्टिकोण से देखा जाए तो। उसके बाद से जब यूएस का सैंक्शंस ईरान पर लगाए गए, यूएस का सैंक्शंस ईरान पर क्यों लगाए गए? क्योंकि इसके ऊपर आरोप लगाया गया था कि आप ये जो सिविल यूज़ है न्यूक्लियर का, उसके अलावा न्यूक्लियर का इनरिचमेंट कर रहा है और उसको प्लूटोनियम को जो है एक तरीके से न्यूक्लियर वेपन बनाने में भी प्रयास करने लगा है। तो इस दृष्टिकोण से जो है, और आ, आ, ईरान ने किसी भी प्रकार के सर्वेक्षण से मना कर दिया था, आईएईए का कोई भी सर्वेक्षण वहाँ पे ईरान में नहीं हो सकता था। तो इस दृष्टिकोण से अमेरिका ने, यूएस ने सैंक्शन लगा दिया था और पश्चिमी देशों ने भी सैंक्शंस लगाए थे ईरान के ऊपर। और इससे क्या हुआ कि जो ट्रेड था वो एक तरीके से ऐतिहासिक रूप से नीचे चला गया था इंडिया और ईरान का।
एंड इंडिया ने भी जो है अपने इंपोर्ट्स ईरान के साथ कट कर दिए थे, उसके यूएस के और अदर जो वेस्टर्न कंट्रीज़ थे उनके सैंक्शंस के बाद से। और जो चूँकि वो इंडिया का साथ एक था कि वो डॉलर के डॉलर से ही पेमेंट हो सकता था, बाद में ये हुआ कि ईरान जो है अब इंडियन रुपीज़ में भी पेमेंट लेने लगेगा, तो पेमेंट जो चैनल थे वो ब्लॉक कर दिए गए थे और जो शिपमेंट रूट्स थे उनको भी बाधित कर दिया गया था जो वेस्टर्न कंट्रीज़ थे। इसलिए जो है ईरान के साथ इंडिया के संबंध में डाउन डाउन डाउनवर्ड जो है डायरेक्शन में डेवलपमेंट देखा गया था। जो बायलैटरल ट्रेड था दोनों देशों के बीच में, bilateral trade between the two countries during the fiscal year 2018 and 19 was 70.17.03 billion. 2018-19 में 17.03 बिलियन था डॉलर, और जो है ये इसकी अगर तुलना करें हम सत्रह सौ अठारह, सत्रह सौ, सॉरी, दो हज़ार सत्रह और अठारह से, तो डॉलर सेवनटीन, thirteen point seven six billion था, जो कि एट परसेंट का इंक्रीज यानी बढ़ोतरी दिखा रहा है दो हज़ार अठारह उन्नीस में। दो हज़ार अठारह उन्नीस में जो इंडियन एक्सपोर्ट था वो भी बढ़ करके थ्री परसेंट बढ़ा था, और जो इम्पोर्ट्स था फ्रॉम ईरान वो भी बढ़ करके एक बढ़ा था बाई ट्वेंटी वन पॉइंट एट परसेंट। ठीक है, सैंक्शंस जो धीरे धीरे खत्म हो रहे थे ईरान के ऊपर से, तो इस दृष्टिकोण से तो इंडिया, अगर हम बात करें कि India, why India need closer tie with Iran, तो एक तो जियो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस, जैसा कि हमने बात किया था, एनर्जी सिक्योरिटी के लिए इंडिया के काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारत की जो बड़ी जनसंख्या है उसकी आवश्यकता को देखते देखते हुए क्या कह सकते हैं कि जो एनर्जी है वो एक काफ़ी महत्वपूर्ण आवश्यकता बन चुकी है, और ईरान के पास जो है काफ़ी बड़ा भंडार है, काफ़ी ज़्यादा भंडार है। और भारत को तेल निर्यात करने वाले देशों में इराक और सऊदी अरबिया के बाद ईरान तीसरे स्थान पे है। ईरान द्वारा भारत को लगभग लगभग चार लाख अट्ठावन हजार बीपीडी तेल दिया जाता है, और भारत ईरान के मध्य में आईपीआई यानी कि Iran Pakistan India gas pipeline बिछाने का भी समझौता हुआ है। तो ये एक तरीके से एनर्जी के दृष्टिकोण से, और ये चाबहार पोर्ट में अभी आप देखो यहाँ पे जो India geo political and geo strategic interest जो है ईरान में, उसकी वजह से भी काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। तो largest proved reserve holders of the natural gas 2020 में भी ईरान आप देख सकते हो। ठीक है, सेकेंड नंबर पे आता है रशिया के बाद। और ये जो नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है वो जो सेंट पीटर्सबर्ग के से मुंबई तक आने के लिए इंडिया के ही द्वारा प्रस्तावित है, उसमें भी जो बंदर अब्बास है ईरान का, और ठीक है बंदरगाह यानी कि चाह बहार को ही बंदर अब्बास बंदरगाह भी बोलते हैं, तो इसका काफ़ी महत्वपूर्ण रोल है। तो इस कनेक्टिविटी की दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो जो ये नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है उसका काफ़ी महत्वपूर्ण हो, महत्व हो जाता है इंडिया और ईरान के रिलेशनशिप में। इसी तरीके से चाबहार पोर्ट पे आप और भी कुछ डिस्कस करना चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका एडवांटेज क्या है इंडिया के लिए। तो जो चाबहार पोर्ट है वो इंडिया के द्वारा डेवलप किया जा रहा है और उसमें तीन हज़ार तीन सौ अड़सठ दशमलव पाँच करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं, ठीक है। और reasonable input cost and distance to help Indian companies, Indian companies से इसको इससे काफ़ी मदद मिलने वाली है। Distance, distance between Kandla port and Chabahar port कितना है? 550 यानी 550 नॉटिकल मिल्स। नॉटिकल मिल्स क्या होते हैं? समुद्र के क्षेत्र में दूरी को मापने की इकाई को नॉटिकल मिल्स बोलते हैं। तो ये आप देख सकते हो कि चाबहार पोर्ट से कांडला पोर्ट तक की पोर्ट की दूरी 550 नॉटिकल मील है। और trade with Central Asia will grow, इससे बढ़ेगा क्योंकि हमारे पास कनेक्टिविटी की दिक्कत है, सेंट्रल एशिया के साथ हमारी कनेक्टिविटी नहीं हो पाती है, तो इसलिए हमको चाहिए कि हम जो है कुछ ऐसा डेवलप करें जिससे हमारी कनेक्टिविटी सेंट्रल एशिया के साथ बढ़ सके। चूँकि अब हम पहले भी बात कई बार कर चुके हैं कि जो सेंट्रल एशिया है उसके साथ इंडिया की कनेक्टिविटी एक बहुत बड़ा इश्यू है। सेंट्रल एशिया का जो रीजन है वह एक लैंड लॉक्ड रीजन के तहत आता है और उसका कोई समुद्री सीमा नहीं है, ओपन सी बाउंड्री नहीं है जहाँ से इंडिया जा सके। तो इसलिए इंडिया के, के लिए जो है लैंड रूट अपनाना ही एकमात्र विकल्प बनता है, या फिर एयर कॉरिडोर पे भी बात हो रही है, जो एयर कॉरिडोर बनाया जाएगा इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच में, उस पर भी बात हो रही है। तो ईरान के साथ संबंधों में भारत का जो चाबहार पोर्ट है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इससे इंडिया की कनेक्टिविटी बनेगी सेंट्रल एशिया के साथ, ठीक है। और chemical, petroleum, steel sectors to be get impetus और fertilizer imports will be get cheaper and easier availability of the minerals from the Afghanistan. Afghanistan की स्थिति जो अब बदल चुकी है, तो it, it is under scrutiny कि अभी क्या होने वाला है, ठीक है। And the bridging the gap, Indian presence in Chabahar is expected to offset Chinese presence in Pakistan ports of Gwadar. जो इंडिया की प्रेजेंस है चाबहार में, इससे जो वहाँ पे पाकिस्तान में जो ग्वादर पोर्ट बनाया जा रहा है ठीक है, वहाँ पे इंडिया उसको भी काउंटर कर सकता है। जो ये आप देख सकते हो, ये दिस इज ग्वादर पोर्ट और ये ईरान है, हमने मैप में भी देख लिया है यहाँ पे, ठीक है। ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है और ये ईरान है। तो ये चाबहार पोर्ट है और ग्वादर पोर्ट है, हमने पहले भी बात किया है इस पर कि इससे जो है इंडिया एक तरीके से शक्ति संतुलन करने की कोशिश कर सकता है यहाँ पे चाइना की प्रेजेंस को, ठीक है। और the port will use to ship crude oil and urea, greatly reducing India's transportation cost. Afghan Connect a railway line to be built by the Ircon International will connect Chabahar port to the Zahedan of the Afghan border. ठीक है, यहाँ से जाहिदान अफगान जो अफगानिस्तान बॉर्डर के पास है वहाँ तक का एक पोर्ट को कनेक्ट करेगा। And bigger links to the port will be the international north south transport corridor. पहले हमने पिछले स्लाइड में बात किया था इसके ऊपर। तो that will connect India with Azerbaijan, Turkmenistan and other Central Asian trading partners. तो ये चाबहार पोर्ट का काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम इस पर थोड़ा सा और प्रकाश डालने की कोशिश करें तो ये बात हम कह सकते हैं कि जो भारत और मध्य एशिया यानी कि के जो सांस्कृतिक और ऐतिहासिक संबंध तो हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है ना एक बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल है और बेहतर जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी के कारण भारत इन संबंधों को आर्थिक रूप से भुना नहीं पा रहा है। तो जहां भारत और मध्य एशिया के मध्य व्यापार मात्र 1.5 बिलियन डॉलर है, वहीं चीन से मध्य एशिया का व्यापार कितना है, 13 बिलियन डॉलर। ठीक है, मध्य एशिया इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये पूरा रीजन जो है उसी में आता है, कनेक्टिविटी के दृष्टिकोण से ही देखा जाए तो अगर। तो उन्नीस सौ पंचानवे में एक समझौता हुआ था ईरान और भारत के बीच में, ठीक है। तो इस समझौते के अनुसार भारतीय सामान ईरान के बंदर ए अब्बास यानी कि चाबहार पोर्ट, ठीक है, से होकर तुर्कमेनिस्तान द्वारा मध्य एशिया तक पहुंचाने जा, जाने लगा। यानी कि 1955 से ही यह समझौता हुआ था इस कनेक्टिविटी के बिंदु पर। और भारत का जो एक्सटेंडेड नेबरहुड तक पहुंच है उसको हासिल करने के लिए ईरान और भारत का सहयोग इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा कर सकता है बिकॉज ऑफ द कनेक्टिविटी। और अगर हम बात करें कि क्यों ईरान जो है इंडिया के लिए एक ऑयल सप्लायर से भी ज़्यादा कुछ है, तो ये तो हमने देखा कि कनेक्टिविटी है। कनेक्टिविटी के दृष्टिकोण से भी इंडिया जो है ओवरलैंड कनेक्टिविटी के दृष्टिकोण से यूरेशिया और इंडिया के बीच में काफ़ी महत्वपूर्ण है energy supplier. Iran is a land power on the other side Pakistan that provides India with an alternative routes to Afghanistan, a strategic necessity for Delhi. ठीक है, Iran geopolitical entity in its own right.
Iran has borders with a large number of countries that India could not access because of the barriers that Pakistan posed to India's overland connectivity plans. Pakistan ने जो इंडिया की कनेक्टिविटी में अपनी जो है एक तरीके से बाधा बना रखी है, उसको काउंटर करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रोल प्ले करेगा Iran. India India's relation with Iran has been built carefully and thoughtfully by all past governments, and Iran for India is not just an energy supplier from the Persian Gulf region. ठीक, आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। तो India infrastructure building activity in Afghanistan is done with the support of Iran. India ने जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए थे अफगानिस्तान में, उसमें भी ईरान ने सपोर्ट किया था। हालांकि अफगानिस्तान की तो अब दशा ही बदल चुकी है, इस पर हम काफ़ी ज़्यादा कुछ सर्टेनिटी वाली बातें नहीं कर सकते हैं। तो India has disregarded the political inclination of the governments in Tehran with an eye on the overall necessity of the countries for the India's strategic security. तो इस दृष्टिकोण से अगर देखें तो सिर्फ ऑयल सप्लायर ही नहीं है, जबकि एक इंडिया के साथ जो इंडिया का जो है एक आ, क्या बोल सकते हैं आप इसको, स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है। अब हम थोड़ा सा इस पे और कुछ बातें कर लेते हैं, जैसे कि भारतीय जो संबंध है भारत का ईरान के साथ, वो जो हमारे ईरान के बीच में संबंध है उस पर उसमें जो बदलाव होते रहते थे उसके कारणों पे हम एक बार चर्चा कर लेते हैं कि 2005 में जो ईरान है उसको IAEA ने, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी ने आरोप लगाया था कि जो परमाणु अप्रसार संधि है पर हस्ताक्षर के बिना ही ईरान के कुछ जो परमाणु संयंत्र हैं वो परमाणु को इनरीच कर करके परमाणु हथियारों का निर्माण कर रहे हैं। और इसके बाद संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा ईरान के विरुद्ध प्रस्ताव लाया गया। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसियों में हुए जो मतदान थे उसमें भारत ने भी ईरान के विरुद्ध मतदान किया था, 2005 की बात की जा रही है। ठीक है, और ईरान पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। 2013 में ईरान द्वारा फिर से प्रतिबंध हटाने का प्रयास शुरू कर दिया गया था और उसमें उसको सफलता भी मिली। सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य और जर्मनी के सहयोग से वॉन समझौते में ईरान पर प्रतिबंध समाप्त करने की बात की गई, किंतु 2016 में डोनाल्ड ट्रंप ने जो है अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के बाद उन्होंने इस समझौते को न्यूक्लियर होलोकॉस्ट की संज्ञा देकर के एक तरफा रद्द कर दिया। न्यूक्लियर होलोकॉस्ट, ठीक है, किसने बोला? डोनाल्ड ट्रंप ने। उन्होंने इस समझौते को रद्द कर दिया। रद्द करने के साथ क्या हुआ, ईरान पर जो आर्थिक सैंक्शंस थे, इकोनॉमिकल सैंक्शंस, वो और ज़्यादा बढ़ा दिए गए। भारत ने भी इस मुद्दे पर ईरान का साथ तो दिया, किंतु अमेरिका का विरोध नहीं किया।
जबकि इस समझौते के रद्द होने के बाद से भारत की जो तेल की कीमतें बढ़े बढ़े बढ़नी थी, क्योंकि ईरान के साथ जो हमारे संबंध तेल का आयात आपने शुरू में ही देता है, एटी फाइव परसेंट तक का इंडिया ऑयल इंपोर्ट करता है, तो कीमतें बढ़नी थी। आर्थिक प्रतिबंधों के बाद भी चीन ईरान के संबंध बढ़, बढ़ते रहे और इन दोनों स्थितियों में ही भारत को फायदा नहीं होने वाला था। तो अमेरिका और इजराइल की तरफ से भारत की तरफ जो भारत का झुकाव है, अब हाल के समय में अगर हम बात करें तो एक तरफ एक तरफ भारत के अमेरिका और इजराइल के संबंध जहाँ पे क्लोज हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ ईरान के साथ रिश्ते थोड़े से क्या हो गए हैं, डिस्टर्ब हो गए हैं। अभी हाल ही में जो ईरान पर अमेरिकी हमलों का भी भारत द्वारा विरोध नहीं किया गया, ठीक है, और साथ ही जो भारत ने अमेरिका द्वारा ईरान पर लगे प्रतिबंधों में भी काफ़ी डिप्लोमेटिक आंसर दिया था, ठीक है। कश्मीर पर ईरान का जो दृष्टिकोण है, रुख है, यानी स्टैंड है, उससे भी इंडिया और ईरान के बीच में संबंध प्रभावित होते हैं। ईरान पहले से ही इसको जो है एक तरीके से मानता है कि जो कश्मीर की जनता है वो भारत के द्वारा इनह्यूमन जो एट्रोसिटीज़ हैं उससे पीड़ित है, और इसलिए ईरान कश्मीर को इस पर से जो स्पेशल स्टेटस है उसको हटाने के लिए भारत सरकार की आलोचना करता है और किया भी है, ठीक है। दो हज़ार तीन हज़ार तीन सौ सत्तर जो धारा हटाई गई थी उस पर भी ईरान ने भारत की आलोचना करी। तो ऐसे में चीन के साथ जो है उसके सहयोग, इतने चीन का सहयोग दिया, और हाल ही में चीन ने एक बहुत ही काफ़ी एम्बिशियस डील करी है दोनों देशों के बीच में, और ये पच्चीस वर्षों तक के लिए मान्य हो, मतलब वैलिड होगा जो डील है। चीन ईरान की जो तकनीकी इंफ्रास्ट्रक्चर उद्योग को बढ़ाएगा, जबकि ईरान उसे सस्ती कीमत पर तेल और गैस देगा। और इस इस समझौते के तुरंत बाद जो है ईरान ने चाबहार भारत को जो है रेल प्रोडक्ट्स प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट से अलग कर दिया था कि काफ़ी स्लो काम कर रहे हो आप ये ऐसे करके। लेकिन ऐसे में कुछ उम्मीद की किरणें भी आप देख सकते हैं कि जैसे चाबहार परियोजना है, ठीक है, जो चाबहार परियोजना एक काफ़ी दोनों को लाभ होने वाला है, जहां इंडिया एक तरीके से कनेक्टिविटी बढ़ेगी, यूरोप तक इंडिया जा सकता है, वहीं जो दूसरी तरफ है जो हिंद महासागर में भी अपना इंडिया मजबूत कर सकता है अपनी स्थिति को। I N S T C जिसकी हमने बात करी थी, international north south trade corridor, तो उसमें समझौता हुआ है दोनों देश के बीच में, और यूरोप तक के मार्केट में इसके इसके माध्यम से पहुंच बनाई जा सकती है। <clears throat> और अगर हम वैचारिक रूप से बात करें तो इंडिया का स्टैंड काफ़ी स्ट्रांग है, क्योंकि इंडिया डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है, चाइना जो है एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी को फॉलो करता है, तो इससे भारत को थोड़ा मजबूती मिल सकती है ईरान में। गैस पाइपलाइंस जो अभी हमने बात किया था कि भारत ईरान और पाकिस्तान, इंडिया ईरान पाकिस्तान और इंडिया के मध्य में जो आईपीआई गैस पाइपलाइन बिछाने का प्रस्ताव है। अफगानिस्तान में जो तालिबान की स्थिति है उस पर भी इंडिया ईरान की हेल्प कर, कर सकता है। अभी जैसे कि हाल ही में जो शंघाई सहयोग संगठन की जो इक्कीसवीं बैठक हुई है कल परसों, उसमें ईरान ने फॉर्मेलिटी पूरी करते हुए जो है एक तरीके से थर्ड नौवां सदस्य बन गया, ठीक है। तो शंघाई सहयोग संगठन में भारत सदस्य और ईरान जो है वो भी सदस्य है। तो ऐसे में दोनों संगठनों को एक जो है प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, वहाँ पे ये दोनों देश आपस में संबंधों को और प्रगाढ़ बना सकते हैं। आतंकवाद जैसी समस्याओं से निपटने में भी दोनों देशों का सहयोग काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। इस्लामिक आतंकवाद से आतंक वो भी पीड़ित है, शिया सुन्नी के जो जो विद्रोह है उसमें भी। तो इस दृष्टिकोण से अगर देखें तो भारत और ईरान के संबंध थोड़े से मतलब एक तरीके से कह सकते हो संकटग्रस्त तो हैं। अभी हाल ही में एक, पिछले महीने जो है एस जयशंकर ने ईरान के साथ जो है बातचीत भी करी थी और उससे थोड़ी बदलाव की स्थिति बनी है दोनों देशों के बीच में। लेकिन ये जो संकट के जो संकट वाली स्थितियां हैं वो बदलेंगी, ऑफ कोर्स बदलेंगी। और भारत की जो अपनी पॉलिसी है विश्व शांति की और वसुधैव कुटुंबकम की जो भावना है उसके अनुसार जो है काम करेगा इंडिया और अब ईरान के साथ अपने साथ लेकर के आएगा। तो ये हमने बात किया ईरान और भारत के बीच में संबंधों को। तो आज के लिए बस इतना ही। फिर अगले क्लास में हम पढ़ने वाले हैं इंडिया और इजराइल रिलेशनशिप, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन समय समय पर मिलते रहे। अगर आपको इस टॉपिक में समझाया गया किसी भी कॉन्सेप्ट को लेकर कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं खुद पर्सनली उसका रिप्लाई चौबीस घंटे के भीतर करूंगा। आप हमें सुझाव भी दे सकते हैं ताकि अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसमें सुधार कर सकते हैं। आप हमसे हमारी OOkul वेबसाइट, हमारे Facebook page, Twitter page, Telegram channel या फिर ईमेल के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। ये सभी लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। और इन वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ शेयर करना नहीं भूलें ताकि इनसे उनकी भी हेल्प हो सके। इस सेशन में हमसे जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले सेशन में बहुत जल्द। तब तक OOkul के साथ लर्निंग को एंजॉय करते रहें। Thank you so much.